हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम अवध विश्वविद्यालय के b.Ed 1st year के first paper knowledge and curriculum के 2021 में पूछे गए प्रश्न पत्र को सॉल्व करने वाले, हल करने वाले सेक्शन ए में। तो सेक्शन ए में जो 10 प्रश्न है उसको हल करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले 2021 का प्रश्न पत्र आपकी स्क्रीन पर, और इसमें सेक्शन ए में 10 प्रश्न दिए गए हैं। और सेक्शन ए जहां से शुरू होता है प्रश्न, वहां पे लिखा गया है कि आपको प्रत्येक प्रश्न के उत्तर देने हैं और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग 25 शब्दों में देने हैं और एक प्रश्न एक नंबर का है, ठीक है। तो एक नंबर के हिसाब से ही इसका आंसर लिखना है और लगभग 25 शब्दों में, फिक्स गिन के नहीं, थोड़ा कमोबेश हो सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बहुत ज़्यादा हो जाए, ओके। तो शॉर्ट फॉर्म में फटाफट से इस पूरे प्रश्न को हल कर लेते हैं, ठीक है, ताकि एक रिवीजन हो जाएगा अपने एग्जाम्स के लिए। तो सबसे पहला प्रश्न क्या आया था? पहला प्रश्न आया था कि जीवन में शिक्षा का क्या स्थान है, what is the place of education in human life. और ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है और इस पर आप पूरी निबंध लिख सकते हैं, लेकिन इस प्रश्न का उत्तर अलग-अलग हो सकता है। ये हर एक विद्यार्थी इसको अपने तरीके से लिख सकता है। मैंने इसके कैसे लिखा कि इस जीवन में शिक्षा का स्थान अनमोल है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि शिक्षा हमें क्या करती है, शिक्षा मनुष्य के अंदर अच्छे विचार को लाती है और बुरे विचारों को बाहर करती है, ओके। शिक्षा मनुष्य के जीवन का मार्ग दिखाती है और यह मनुष्य को समाज में प्रतिष्ठित काम करने के लिए प्रेरणा देती है, ठीक है। और, अ, इससे मनुष्य के अंदर मनुष्यता आती है। इसके माध्यम से मानव समुदाय में अच्छे संस्कार डालने में पर्याप्त मदद मिलती है। तो ये हो गया इसका जवाब, ओके। इंग्लिश में भी उसी चीज़ को यहाँ पे डिफाइन कर दिया गया है। इंग्लिश मीडियम वाले इसको देख सकते हैं। Education brings good thought in a man and cast out bad thoughts. Education shows the way of human life. It inspires man to do prestigious work in the society. This brings humanity into man and through this it helps a lot in inculcating good values in the human community, ठीक है। तो ये, अ, आसान से स-, शब्दों में मेरी तरफ से जवाब है, आप इसको बेहतर लिख सकते हैं। कमेंट में बताइए कैसे लिखेंगे। चलिए चलते हैं दूसरे सवाल की तरफ। दोस्तों जो दूसरा प्रश्न था वो क्या था? दूसरा प्रश्न इसमें पूछा गया था कि विद्या और अविद्या में अंतर बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार ये सवाल पूछा गया है कि विद्या और अविद्या में अंतर क्या होता है। तो आइए इसको देखते हैं। तो देखिए, विद्या का सामान्य अर्थ है ज्ञान, शिक्षा और अधिगम, ओके। महर्षि दयानंद सरस्वती के अनुसार जिससे पदार्थ के यथार्थ स्वरूप का ज्ञान हो, यथार्थ मतलब सच्चे स्वरूप, वास्तविकता का ज्ञान हो, उसे विद्या कहते हैं। बात करते हैं अविद्या के। अविद्या का अर्थ परिभाषिक और यौगिक दो प्रकार से किया जा सकता है। कौन सा? दर्शन में प्रायः परिभाषिक अर्थ अज्ञान या मिथ्य ज्ञान लिया जाता है। अविद्या का क्या मतलब? अज्ञान मतलब या फिर मिथ्य ज्ञान, मतलब किसी चीज़ की ज्ञान ना होना या फिर किसी चीज़ के बारे में गलत ज्ञान होना या बहुत छोटा ज्ञान होना, ठीक है, इसको अविद्या कहते हैं। अविद्या को यौगिक अर्थ में क्या कहा जाता है? अविद्या का यौगिक अर्थ, अ, विद्या से विभिन्न ज्ञान जो यथार्थ नहीं है, मतलब विज्ञान, सॉरी, विद्या के विपरीत ज्ञान क्या है भाई? अ, अविद्या है। विद-, विद्या का मतलब ज्ञान होना और अज्ञान होना अविद्या हो गई, ठीक है। अविद्या का सामान्य रूप से हम अर्थ लेते हैं विद्या का अभाव, ऑब्वियसली। वैश्विक दर्शन के अनुसार अदृष्ट विद्या, ध्यान देखिए यहाँ पे संस्कृत है अदृष्ट विद्या, अर्थात जो ज्ञान दोषपूर्ण नहीं है वह विद्या है। जो ज्ञान दोषपूर्ण नहीं है वो विद्या है, और जो ज्ञान दोषपूर्ण है वो अविद्या है, ठीक है। दृष्ट ज्ञानम अर्थात जो ज्ञान दोषपूर्ण है वो अविद्या है, जो दोषपूर्ण नहीं है वो विद्या, जो दोषपूर्ण है वो अविद्या। आसान से शब्दों में यहाँ पे आप अपने तरीके से लिख सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है। इंग्लिश में उसी चीज़ को यहाँ पे ट्रांसलेट कर दिया गया, इंग्लिश मीडियम वाले वहाँ से देख सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ। तीसरा प्रश्न आपसे पूछा गया था कि शिक्षा दर्शन की अवधारणा, what is the concept of philosophy of education. दर्शन अलग चीज़ है, शिक्षा दर्शन अलग चीज़ है। शिक्षा दर्शन दर्शन का ही एक भाग है, ठीक है। तो शिक्षा दर्शन की अवधारणा क्या होती है, what is the concept of educational philosophy. शिक्षा दर्शन, अब देखिए, शिक्षा दर्शन दर्शन की वह शाखा है जिसमें मनुष्य और उसकी शिक्षा के स्वरूप की व्याख्या विभिन्न दार्शनिक मदों के आधार पर की जाती है और उसकी शिक्षा संबंधी समस्याओं के दार्शनिक हल प्रस्तुत किए जाते हैं, ओके। जिसमें शिक्षा की समस्याओं का अध्ययन किया जाता है शिक्षा दर्शन कहलाता है, ठीक है। दर्शन मनुष्य के जीवन की व्याख्या कर उसके उद्देश्य और उन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए साधना मार्ग निश्चित करता है और शिक्षा दर्शन के इन उद्देश्यों एवं साधनों का व्याख्या होती है। समझ में आ गया दोस्तों। शिक्षा दर्शन दर्शन का एक भाग है, ठीक है, जिसमें मनुष्य और उसकी शिक्षा के स्वरूप की व्याख्या विभिन्न दार्शनिक मतों से किया जाता है, ठीक है, और जो भी समस्याएं हैं उसको हल किया जाता है शिक्षा दर्शन के माध्यम से। तो ये हो गया शिक्षा दर्शन की अवधारणा। सेम चीज को इंग्लिश में लिख दिया गया है। Philosophy of education is the branch of a philosophy in which the nature of a man and his education is explained on the basis of various philosophical view and philosophical solution to his educational problem are presented. जो भी समस्याएं हों उसको फिलोसॉफिकल थॉट के माध्यम से एक हम सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो ये हो गई शिक्षा दर्शन की अवधारणा। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं दोस्तों चौथे क्वेश्चन की तरफ। बड़ा ही आसान था, ये तो बिल्कुल आसान है कि आदर्शवाद के दो उद्देश्य लिखिए। अब देखिए आदर्शवाद के दो उद्देश्य लिखना है। आदर्शवाद वास्तव में होता क्या है, हमें आध्यात्मिक ज्ञान कराता है, इसीलिए मैंने बड़ा कॉमन सा यहाँ पे जवाब दे दिया। किसी भी वाद के अगर उद्देश्य पूछे ना तो ये आसान सा, हर एक वाद के उद्देश्य यही रहा है कि इंसानों का सर्वांगीण विकास करना, नैतिक, बौद्धिक, शारीरिक, मानसिक संपूर्ण विकास करना हर एक वाद का उद्देश्य रहा है। तो पहला है कि मनुष्य का सर्वांगीण विकास करना, दूसरा मनुष्य में नैतिकता और मनुष्यता का विकास करना, ये हर एक वाद का उद्देश्य रहा है। तो यही आदर्शवाद के भी उद्देश्य हो जाएंगे। नेक्स्ट दोस्त मूव करते हैं, यथार्थवाद का अर्थ क्या होता है। दोस्तों यथार्थवाद रियलिज्म की बात की जा रही है, तो यही सवाल पूछा गया था कि यथार्थवाद का अर्थ क्या होता है, मीनिंग ऑफ रियलिज्म। पांचवा प्रश्न था आपका 2021 का। तो यथार्थवाद अंग्रेजी को अंग्रेजी में रियलिज्म कहते हैं और रियलिज्म लैटिन भाषा के रियलिज्म से उत्पत्ति हुई है, जिसका अर्थ होता है वस्तु, ठीक है। इसी प्रकार से रियलिज्म का शाब्दिक अर्थ है हुआ वस्तुवाद या वस्तु संबंधित विचारधारा। वस्तुतः यथार्थवाद वस्तु संबंधी विचारों के प्रति एक दृष्टिकोण है जिसके अनुसार संसार की वस्तुएं यथार्थ है। इस बात के अनुसार केवल इंद्रिय इंद्रियज ज्ञान ही सत्य है। वास्तव में थोड़ा समझ जाइए, रियलिज्म हम एक्सप्लेन करेंगे दूसरे वीडियो में, लेकिन रियलिज्म को समझ जाइए। रियलिज्म यथार्थवाद वस्तुवाद ये कहता है कि संसार की जो भी वस्तुएं हैं ना, सांसारिक सुख है, यही सत्य है, परमात्मा कोई सत्य नहीं है, आत्मा, परमात्मा, मौत, स्वर्ग, इन चीज़ों को नकार देता है यथार्थवाद, रियलिज्म। इसका ये मानना है कि जो चीज़ें रियल में हैं, वस्तुतः हैं, वही सत्य है। और इसका सवाल यहाँ पे था कि इसका अर्थ बताना है, तो रियलिज्म रि-, रिलीज शब्द से बना है लैटिन के, जिसका मतलब होता है वस्तु, इसका शाब्दिक अर्थ हो गया वस्तुवाद, ठीक है। तो ये हो गया। इंग्लिश में भी देख सकते हैं, the word realism has been derived from a Latin word realis which means objects, it means, तो यहाँ पे आप देख लीजिए, ठीक है। अब तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं क्योंकि अपलोड करने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी। इसके Part-2 जो वीडियोस, जो रिमेनिंग क्वेश्चन बच गए हैं उसके भी वीडियो बन चुके हैं, अपलोड हो चुके हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, कमेंट में लिंक मिलेगा, या फिर आपके स्क्रीन पे ये आइकॉन आ रहा होगा, इस पे क्लिक करते ही इसके रिमेनिंग क्वेश्चंस पे के वीडियो पे आप चले जाएंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। दोस्तों ये एक बस छोटी सी शुरुआत थी, आपसे जानने की कोशिश थी कि क्या मुझे इस सीरीज़ को कंटिन्यू करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो इसके रिमेनिंग पार्ट्स और इसके इसी प्रकार से जो दूसरे सत्र के वीडियो, अ, question paper है, जैसे 2020 का क्वेश्चन, 2019 का, 2018 का, तो वो मुझे बनाना चाहिए कि नहीं चाहिए, ये आपके कमेंट और आपके फीडबैक पे डिपेंड करेगा। सो प्लीज़ दोस्तों जो क्वेश्चन इस साल के बच गए हैं वो आप ज़रूर देख लीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपकी कमेंट्स अच्छे आए, आपको पसंद आ रही होगी ये सीरीज़, तो हम ऐसे ही शुरू करेंगे और पिछले 4 सालों के जितने भी क्वेश्चंस हैं, चाहे वो सेक्शन ए के हो, सेक्शन बी के हो या सेक्शन सी के हो, हर एक विषय के तीनों ऑप्शन, अ, कॉमन सब्जेक्ट्स और 2 ऑप्शनल सब्जेक्ट, हर एक विषय के इसी प्रकार से हम हल कर लेंगे। तो प्लीज़ कमेंट बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और, अ, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा टेलीग्राम का, आप हमसे जुड़ जाइए ताकि एक दूसरे से मैं इसकी Pdf आप तक शेयर कर सकूं। ओके दोस्तों, तो प्लीज़ आप उस वीडियो को देख लेते हैं, फिर उसके बाद इस चीज़ को ख़त्म करेंगे, फिर हम सॉल्व करेंगे 2020 के प्रश्न पत्र। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए दोस्तों। फीडबैक में आप बता सकते हैं कि वीडियो आपको कैसी लगी। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़, जुड़े नहीं हैं आप, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।